हम पढ़ेंगे पार्ट दस, बिना बेचारे, बिना विचारे जो करे। इस कहानी में बताया गया है कि जो व्यक्ति बिना सोचे समझे किसी कार्य को करता है, उसका परिणाम अच्छा नहीं होता। ऐसे व्यक्ति को बाद में पछताना पड़ता है। अतः कोई कार्य करने से पहले उसके विधि पक्षों पर भली भांति विचार कर लेना चाहिए। जो ऐसा करता है उसके बाद पश्चाताप नहीं करना पड़ता। तो बच्चों, इसमें बताया गया है कि हमें कोई भी काम बिना सोचे नहीं करना चाहिए। उसके पहले पॉजिटिव, नकारात्मक और जो अच्छे पॉजिटिव और नेगेटिव हमें इफ़ेक्ट सोच लेने चाहिए। ओके, बहुत पुरानी बात है, भारवी नामक एक महान कवि था, कवि थे। उनकी गणना संस्कृत के अमर कवियों में की जाती थी। वह अल्प अवस्था अल्प अवस्था में ही काव्य रचना में कुशल हो गए थे। युवा होते होते उनका यश दूर दूर तक फैल गया। सभी लोग उनकी प्रशंसा किया करते थे। अपनी प्रशंसा किसे अच्छी नहीं लगती। भारवी भी अपनी प्रशंसा सुनकर बहुत प्रसन्न होते थे, लेकिन भारवी के पिता उनकी प्रशंसा कभी नहीं करते थे। यदि कोई उनके सामने भारवी की प्रशंसा करता था तो वह चुप रह जाते थे और कोई टिप्पणी नहीं करते थे। यह बात भारवी को बुरी लगती थी। वह चाहते थे कि उनके पिता भी उससे दूर दूसरे लोगों की तरह उनकी प्रशंसा करें। समय के साथ साथ भारवी की काव्य कला में निखार आता गया। उसके साथ ही उसका यश, उनका यश भी बढ़ता गया। लेकिन तब भी उनके पिता के मुख से भारवी की प्रशंसा का कोई बोल नहीं निकलता था। इस बात को लेकर भारवी कभी कभी बहुत दुखी हो जाते थे। कभी वह सोचते थे कि कहीं उनके पिता उनकी उन्नति से मन ही मन जलते ही नहीं, मन ही मन जलते तो नहीं है। धीरे धीरे उनके मन में पिता के प्रति क्रोध बढ़ने लगा। उनके मन की स्थिति इतनी निक, इतनी विकट हो गई कि उन्होंने अपने पिता का वध करने का निश्चय कर लिया। एक रात भारवी के माता पिता अपने भवन की छत पर बैठे हुए थे। रात्रि का प्रथम प्रहर था। चारों ओर चंद्रमा की मधुर चांदनी चिटकी हुई थी। ऐसे में भारवी हाथ में नंगी तलवार लिए हुए भवन की सीढ़ियों सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे। आज वह क्रोधांध होकर अपने अपने उस पिता का वध करने चले थे जिसने उन्हें जन्म दिया था। सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते वह ठिठक गए और अपने माता पिता की बातें सुनने लगे। माता ने कहा, देखिए, समस्त दिखाओ दिशाओं में कैसी सुंदर चांदनी फैली हुई है। पिता बोले, जैसे हमारे भारवी का यश। यह सुनकर माता चौंकी और बोली, आज आप भारवी की प्रशंसा कैसे कर रहे हैं? आप तो उसकी प्रशंसा कभी करते नहीं करते। पिता ने कहा, देवी, ऐसा कौन पिता है जो अपने पुत्र को बढ़ते यश को देखकर प्रसन्न ना हो, ना होता हो। मुझे भी अपने पुत्र का यश देखकर परम प्रसन्नता होती है। मैं, पर मैं अपनी प्रसन्नता उसके सामने प्रकट नहीं करता और ना ही उसके सामने उसकी प्रशंसा करता हूँ। माता ने पूछा, क्यों? पिता बोले, जिससे उसके अंदर अभिमान न पैदा हो जाए। मन में अभिमान पैदा होते ही व्यक्ति का पतन शुरू हो जाता है। मैं अपने पुत्र का उत्कर्ष देखना नहीं चाहता, अपकर्ष नहीं, इसलिए मैं मैं उसके सामने उसकी प्रशंसा नहीं करता। यह सुनकर भारवी हतप्रभ रह गए। वह कैसा घोर पाप करने जा रहे थे। ईश्वर ने उन्हें बचा लिया। वह वहीं से चुपचाप लौट गए। रात भर उन्हें नींद नहीं आई। वह बिस्तर पर करवट बदलते रहे। दिन निकलते ही वह सीधे अपने विद्वान पिता के पास गए और उनसे पूछा, तात, मानसिक पाप का क्या प्रायश्चित है? पिता ने सहज भाव से उत्तर दे दिया, वह व्यक्ति बारह वर्ष बारह वर्ष तक ससुराल में जाकर रहे। भारवी चले गए और ससुराल जाने की तैयारी करके थोड़ी देर बाद लौटे। तब उन्होंने पिता को सारी बात बताई, ससुराल जाने की आज्ञा मांगी। अब उनके पिता बहुत पछताए। उन्होंने पिता को अब उनके पिता बहुत पछताए। उन्होंने भारवी को समझाया कि तुम्हें जो प्रायश्चित करना है घर पर रहकर कर लो, किंतु भारवी नहीं माने। उन्होंने पिता के चरण छूकर उनसे विदा ली और अपनी पत्नी के साथ ससुराल चले गए। जब भारवी ससुराल पहुँचे तो उनका खूब आदर सत्कार हुआ, पर जब ससुराल वालों को यह पता चला कि वह बारह वर्ष तक के लिए वहीं रहने के लिए आए हैं तो सारा आदर सत्कार उड़नछू हो गया। कुछ दिन बीतते बीतते बीते ना बीते कुछ दिन बीत बीतते ना बीतते आदर सत्कार का स्थान कलह ने ले लिया। बात बात पर उनका अपमान होने लगा। तब भारवि ने धनोपार्जन के लिए विदेश जाने का निश्चय किया। जाने से पहले उन्होंने अपनी पत्नी को एक श्लोक लिखकर दिया और कहा कि यदि कभी आर्थिक संकट आए तो इसे बेच देना। भारवि के जाने के कुछ दिन बाद उनकी पत्नी के सामने सचमुच आर्थिक तंगी आ गई। विवश होकर वह उस श्लोक को लेकर पास के नगर में लगने वाली साप्ताहिक हाट में गई। लोग उसके पास आते और श्लोक का मूल्य पूछते। जब वह श्लोक का मूल्य सौ स्वर्ण मुद्राएँ बताती तो उपहास करते हुए लौट जाते। सारा दिन बीत गया पर श्लोक का कोई खरीदार नहीं मिला। वहाँ के राजा का नियम था कि यदि कोई वस्तु हाट में नहीं बिक पाती, उसे वह खरीद लेता था। उसने सौ स्वर्ण मुद्राएँ देकर वह श्लोक खरीद लिया। श्लोक का अर्थ था मनुष्य को प्रत्येक कार्य बहुत सोच विचार कर करना चाहिए। बिना विचारे किए गए काम किए गए कार्य का परिणाम बुरा होता है और मनुष्य को बाद में पछताना पड़ता है। राजा ने उस श्लोक की कई प्रतियाँ बनवाई और उन्हें महल में कई स्थानों पर लगवा दिया। राजा का भाई मन ही मन राजा से ईर्ष्या रखता था रखता था और उसे मारकर स्वयं राजा बनना चाहता था। उसने राजवैद्य को अपनी ओर मिला लिया। एक बार राजा बीमार पड़ गया। योजना अनुसार राजवैद्य ने राजा की दवा में विष मिलाया और राजा को देने के लिए तत्पर हुआ। तभी उसकी दृष्टि श्लोक पर पड़ गई। उसने सोचा कि यदि मैंने राजा के भाई को कहने से इस भले राजा को भाई, राजा के भाई से भले कि राजा को विष देकर मार दिया, मार डाला। तो राजा का भाई तो मेरा विश्वास कभी नहीं करेगा। हो सकता है बाद में मुझे भी मार डाले। नहीं, मैं ऐसा काम नहीं, कभी नहीं करूँगा। उसने दवा को नाली में उड़ेल दिया। राजा को संदेह हो गया। उसने राजवैद्य से दवा ना, नाली में उड़ेलने का कारण पूछा। पहले तो राजवैद्य ने आनाकानी की, पर जब राजा ने दंड का भय देकर कठोरता से पूछा तो उसने उसने सारी बात बता दी। राजा ने, ओ, इस श्लोक के कारण मैं बच गया। वह उस श्लोक के रचयिता की खोज में लग गया। भारवी कुछ समय बाद अपने घर लौटे। आते ही उन्होंने अपनी पत्नी से श्लोक के विषय में पूछा। जब उन्होंने यह, उन्हें यह पता चला कि उसने वह श्लोक राजा को सौ मुद्राओं में बेच दिया। वह सौ मुद्राएँ लेकर राजा के दरबार में गए और राजा से अपना श्लोक मांगा। राजा तो पहले से ही उनकी खोज में थे। उसने सिंहासन से उठकर भारवी का हार्दिक स्वागत किया और उनसे अपना राजकवि बनने का अनुरोध किया। राजा की विनम्रता देखकर भारवी ने वह अनुरोध स्वीकार कर लिया। आगे चलकर भारवी ने संस्कृत में कई सुंदर काव्य ग्रंथों की रचना की। कृतन किरातार्जुन रचना की और क्या किया बच्चों? उनका प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ किया। ठीक है, उन्होंने क्या करा? देखिए लास्ट में बताया गया, आगे चलकर भारवी ने संस्कृत में कई सुंदर काव्य ग्रंथों की रचना की और किरातार्जुनीयम क्या बताया गया है कि इसमें इस पार्ट में क्या बताया गया है कि कैसे कैसे हमें कभी भी कोई काम बिना सोचे विचारे नहीं करना चाहिए, वरना हमें उसका बहुत पश्चाताप होता है। कोई भी काम उसके बारे में अच्छाई बुराई सोच के तब करनी चाहिए। और क्या दिखाया गया था कि कभी भी जो है भारवी के उनके पिता प्रशंसा नहीं करते थे और क्या कर, क, बहुत लोग सब उनकी यश की बहुत तारीफ़ करते थे, मगर भारवी के पिता कभी नहीं करते। भारवी ने एक दिन क्रोध होकर क्या सोचा कि मैं आज इन्हें का वध कर दूँगा। जब वह वध करने जाता है तो जब उनकी माता कहती है चांदनी किस तरीके से फैली हुई है, तो उनके पिता कहते हैं कि भारवी के यश की तरह। तो उसकी भार उसकी माता बहुत चौंक चौंक जाती है और बोलती है आप कभी तो तारीफ़ ही नहीं करते उसकी। तो वो कहते हैं कि मैं इसकी प्रशंसा इसलिए नहीं करता जिससे कि उसे घमंड ना हो जाए। ठीक है, तो भारवी को जब ऐसा पता चलता है और रात भर परेशान होता है, सुबह अपने पिता के पास जाके बोलता है कि हमें मुझे क्या करना चाहिए कि मैं आ, मुझे क्या नहीं, वो पूछते हैं कि अगर किसी से मानसिक गलती हो जाए, ठीक है, तो उसे कैसे पश्चाताप करना हो। तो उसके पिता कहते हैं बारह साल जाके ससुराल में रहे। तो उसके बाद क्या होता है, वो अपना सामान वामान तैयार करके अपने पिताजी को अपनी सारी बात बताकर और चले जाते हैं। तो उनके पिताजी कहते हैं कि नहीं, आप यहीं रह के पश्चाताप कर सकते हैं। वो मगर फिर भी चले जाते हैं अपनी पत्नी को लेके। और जब वो पहली पहली बार अपनी पत्नी के घर जाते हैं, वहाँ बहुत आदर सत्कार होता है। जब उनके घर वालों को पता चलता है बारह साल के लिए आए हैं, तो सारा सत्कार, आदर सत्कार उड़नछू हो जाता है।
धीरे धीरे उनके अपमान भी बढ़ते जाते हैं। तो वो एक दिन जाते हैं विदेश की तरफ़ और अपनी पत्नी को कहते हैं कि ये श्लोक को रखो, जब कभी आर्थिक परेशानी आएगी तो तुम इसे बेच देना। तो उनकी ऐसा असलियत में हो जाता है कि उनकी पत्नी को आर्थिक परेशानी आती है, वो जब वो बेचने जाती है हाट में तो सौ मुद्राएँ मांगती हैं, मगर कोई देता नहीं है और उनका मज़ाक उड़ा के चला जाता है। तो वहाँ का ये रूल था कि राजा जब कोई हाट में चीज़ नहीं बिकती तो राजा खरीद लेता था। राजा ने वो सौ मुद्रा में सौ मुद्राएँ दे के खरीद लिया और वो अपने पूरे क्या करा, श्लोक को अपने पूरे राज्य में लगा दिया। एक दिन क्या होता है उनका, वो राजा को मारने की क्या करते हैं, तैयारी करते हैं। राजा को वो क्या बोलते हैं, दवाई में मिला के वो देते हैं। तो वो बोलते हैं राजवैद्य जो है, राजवैद्य जहर मिला के, मगर फिर वो सोचते हैं श्लोक को पढ़ के, अगर मैं भी ऐसा कुछ कर दूँगा, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है कि राजा का भाई मुझे भी बाद में मार दे और मुझ पर विश्वास ना करे, इसलिए मुझे ये नहीं करना चाहिए। और दवाई फेंक देता है। जब राजा पूछते हैं तुमने नाली में दवाई क्यों फेंकी, तो वो पहले बताते नहीं, आनाकानी करते हैं। तो राजा बोलते हैं बताओ, तो तब वो बताते हैं कि हाँ कि ऐसे ऐसे हुआ था। और तब फिर राजा कहते हैं कि ठीक है। फिर वहाँ पे उनकी जो कवि थे उनकी खोज होने लगती है। कुछ टाइम बाद वो वापस आ जाते हैं बाहर भी, जब वो सौ मुद्राएँ वापस देने आते हैं और वो क्या करने आते हैं बच्चों, साथ साथ वो लेने आते हैं कि मैं अपना श्लोक लेके आऊँगा और सौ मुद्राएँ वापस दे के आऊँगा। मगर राजा तो पहले ही उन्हें खोज कर रहे थे, उन्हें देख के बहुत आदर सत्कार करते हैं, बहुत स्वागत करते हैं और उनसे अनुरोध करते हैं कि आप हमारे राज्य के राज्य कवि बन जाएँ। तो वो मान जाते हैं और आगे इसी तरीके से संस्कृत में कई सुंदर उन्होंने काव्य ग्रंथ लिखे हैं, ठीक है। Okay students, I hope you all are understand. Read this chapter again and again. Thank you.